नमस्कार दोस्तो आज की ये फ्रोपर्टी की हम विजिट करेंगे इस फ्रोपर्टी की साइज 20 का इसका फ्रेंट है 60 की इसकी डेप्त है विला 134 गज में बना हुआ है विला की जो लोकेशन होने वाली है वो बिनजारी मारक दादी का फाटक नियर सिकरोड मुल्य उपरा र प्रेडिय पट्टे के साथ में आज का आपको ये विला मिलने वाला है फ्रन्ट साइज का आप लुक देख सकते हो विला का पार्किंग स्पेस बहुत ही सेफिसेंट है शेच ए बडी फोर्टे half प्रेंट कार आप इसमें फारय कर सकते हो विला में सीडियो का प्रोविजन आउटसाइड से दिया हुआ है ग्राउंड फ्लोर फेश टेर्स का उप्षन बार की तरब से मिलने वाला है साथ में ड्रोइंग होल काफी सेफिसेंट साइज इसमें आपको देखने को मिल जाएगी मंदिर का प्रोविजन आपको दिया हुआ है किचन में आपको फरनीचर का फ्रोफर वर्थ देखने को मिलेगा किचन में चिमनी आपको लगा के दिये जा रही है फुली वेंटिलेट आपका किचन रहने वाला है होल में आपको LED पैनल का प्रोविजन आपको देखने को मिल जाएगा साथ में आप चलते है बेडरूम की तरफ काफी बड़ी साइजी में आपको आज के ये बेडरूम मिलने वाला है साथ में वाड़्डरोब की आपको इसमें फेसिलिटेज मिल जाएगी वेंट्रिलेशन के लिए आपको प्रोफर सेफिशेंट एरिया दिया हुआ है पिछे की तरफ वालकनी है श्टोरेज के लिए उप्सन आपको दिया जा रहा है मास्टर बेडरूम के साथ में अटेच वोस रूम की फेसिलिटेज आपको मिल जाएगी इसमें वेस्टन सीट आपको लगा के दिया जाएगी होल की साइज आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी साइज में होल अपको दिया जा रहा है साथ में LED फेनल की साइज बहुत ही सांदार है वोस पेसन का प्रॉज़न आपको यहां पे दिया जाएगा यह कॉमन वोस रूम की फेसिलिटीज आपको होल के साथ अटेच में मिल जाएगी फ्रंट का यह जो बेडरूम है आप इसको गेस्ट्रूम के रूप में भी यूज में ले सकते हो काफी बड़ी साइज में आपको फ्रंट का एक बेडरूम मिल जाता है लगबग 12 बाई 14 की साइज में यह बेडरूम की साइज है अब हम चलते हैं फर्ष्ट फ्लोर की तरफ काफी बड़ी साइज में सीडियों की चोड़ाई आपको दी जाएगी इस्टिल की रेलिंग का इसमें यूज किया हुआ है काफी मजबूत रेलिंग आज आपको यह मिलने वाली है अब हम एंटर करते हैं फर्ष्ट फ्लोर के होल की तरफ फोर्ष्लिंग का काम आप देख सकते हो सांदार को फ्लाइट लगा करके आपको दी जा रही है शेम एजिटीज दोनों फोर्षन में आपको मोडूलर किचन मिलने वाली है बहुत ही बड़ी साइज में आपको यह किचन मिल जाएगी फर निचर का शांदार वर्किस में किया जब हुआ है यह थर्ड बेर्ड रूम है थर्ड बेर्ड रूम की साइज भी बहुत बड़ी है लगबग 12 बाई 15 की साइज में आपका वे बेर्डरूम मिलने वाला है यह वालकनी एरिया आ गया आप देख सकते हो उपर के पॉर्षन में भी आपको अटेज वोस्रूम की फेसिलिटीज दी जा रही है जैसा ग्राउंड प्लॉर पे आपको दिखाया गया था होल की साइज लगबग 18 बाई 18 की साइज में आपको ड्रोइंग होल मिल जाएगा बहुत बड़ी साइज के अंदर यह कॉमन वोस्रूम है अब यह फ्रेंट के बेर्डरूम में वाडरूम की फिसिलिटीज आपको मिल जाएगी फूर्थ बेर्डरूम आपका यह होने वाला है साथ में अब हम चलते हैं विला की बालकनी के अंदर तो लगबग साड़े चार फांस फिट की आपको बालकनी मिल जाएगी सामने की तरफ 40 फिट की वाइड रोड होने वाली है शेपरेट जेड यह बटे में आज आपका यह विला रहेगा सभी बेंकों से लोनेबल है इस प्रोपर्टे की विजिट के लिए दोस्तों आप स्क्रीन पर दिये वे नमरों पर कॉल कर सकते हो आप विजिट कर सकते हो